दोस्तों ये बात तो किसी से छुपी नहीं है, आजकल कई टर्म्स प्रचलित हैं जैसे lutyens media, वैसे ही अगर आप देखें तो एक टर्म चलता है खान मार्केट पत्रकार। तो दोस्तों इस प्रकार के जो दल्लन टॉप हैं उनके बारे में तो सबको ही जानते ही हैं, अब किसी से कुछ छुपा नहीं है। पर दोस्तों यहाँ पे कुछ वैसा ही भारत के think tanks में भी होता जा रहा है। दोस्तों अक्सर think tanks जो होते हैं ना, उनमें सबसे पहले जो प्रभावशाली देश हैं वो अपने लोगों को बैठाना चाहते हैं सो that Bharat की जो पॉलिसी मेकिंग हो वो उनके अनुसार हो। अब दोस्तों यहाँ पे हुआ यूं है कि एक आर्टिकल आया the print में। अब दोस्तों जैसा आप ये आर्टिकल देख सकते हैं, इसको लिखने वाली swasti rao जी हैं और इसमें कुछ इस प्रकार से ये आर्टिकल के शब्द थे जिसमें कि रशिया और चाइना की जो दोस्ती बढ़ रही है उससे भारत को सतर्क करने का प्रयास किया गया। लेकिन कहानी सिर्फ इतनी नहीं थी। यहाँ पे अगर आप देखें तो रशिया को तो इन्होंने चाइना जैसा ही पेंट कर दिया, रशिया को इंपीरियलिस्ट पावर कह दिया, रशिया को वो सारी चीजें कह दी जो अक्सर वेस्टर्न मीडिया कहती है। और इसके साथ कहने वाली भी कौन थी, swasti rao जी। दोस्तों वैसे तो ये एएमयू में असिस्टेंट प्रोफेसर रह चुकी हैं, जेएनयू से पढ़ी हैं और आजकल idsa में फेलो हैं। idsa अगर आप देखें तो मनोहर पारिकर जी के नाम पे इंस्टीट्यूट ऑफ डिफेंस, जिसमें थिंक टैंक है, पॉलिसी मेकिंग वगैरह डिफेंस रिलेटेड जितनी भी बातें होती है उस पर ये सभी के सभी विचारक बैठते हैं, अलग अलग पॉलिसी नोट्स वगैरह बनाते रहते हैं। अब दोस्तों इसमें swasti rao जी ने जो कहा है वो बात डिप्लोमेसी के ओरिजिनल गैंगस्टर कौन है, kanwal sibal जी, बड़े ही जाने माने, अगर आप देखें तो अक्सर यूट्यूब से लेके कन्वेंशनल मीडिया हर जगह आपने इनको देखा होगा। अब दोस्तों ये फॉरेन सेक्रेटरी भी रह चुके हैं, रशिया में भी एम्बेसडर रह चुके हैं, फ्रांस के भी एम्बेसडर रह चुके हैं, यानी जितने भी भारत के लिए इंपॉर्टेंट पोस्टिंग्स होते हैं वहां वहां पे ये एज एन एम्बेसडर सर्व कर चुके हैं और आप इनसे ज्यादा फॉरेन पॉलिसी में और कोई कुछ भी नहीं जानता। तो ये जो आर्टिकल था इस पर kanwal sibal जी ने कहीं ना अपनी एक प्रतिक्रिया दी, कहा कि भाई मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से फंड किया जाता है idsa को और तुम इस प्रकार का एक आर्टिकल लिख रहे हो जो आर्टिकल भारत के स्टैंड से बिल्कुल विपरीत है। ऐसा आर्टिकल तुम कैसे लिख रहे हो, किस प्रकार से idsa में इस प्रकार के लोगों को प्रमोट किया जा रहा है। तो इस बात को उन्होंने उठाया, साथ ही साथ कहा ये जो आर्टिकल में जो दलील दिए गए हैं बिल्कुल शैलो हैं। अब जाहिर सी बात है ये बात kanwal sibal जी का कहना था, कहीं ना कहीं जो वेस्ट के अन्य सपोर्टर्स हैं वो भी सामने कूद पड़े। इसमें ये है sreeram chaulia जी। दोस्तों ये अगर आप देखें तो Jindal school of international affairs में डीन है। जिंदल स्कूल और भी बहुत सारी चीजों के लिए नाम में रहता है, तो वहीं पे ये डीन है और वहां पे अगर आप देखें तो इन्होंने इनको बचाने के लिए सामने और एक kanwal sibal जी पर भी इन्होंने सवाल उठा दिया। अब दोस्तों क्या है ये पूरी कहानी, क्या हो रही है ये लड़ाई, आइए आज के इस वीडियो में देखते हैं। दोस्तों इससे पहले आगे बढ़े, हमें फॉलो करें Twitter पे किंजल अंडरस्कोर जीएस को फॉलो करें, इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, bharat samvad को सब्सक्राइब कर दें।
दोस्तों, ऐसा मैंने बताया इस आर्टिकल में क्या है। इस आर्टिकल में देखिए वो कह रही है व्लादिमीर पुतिन प्रेसिडेंट का चुनाव जीते, सबसे पहला विजिट उन्होंने चाइना को कर दिया, चाइना वो चले गए। और इससे दिख रहा है कैसे मॉस्को और बीजिंग करीब आते जा रहे हैं। ये बताता है नई दिल्ली के लिए ये आज के टाइम का सबसे बड़ा चैलेंज है। ये कुछ वैसी ही बात है, उनके शब्द हैं, मैं नहीं बोल रहा। Best friend sleeping with enemy number one, कुछ वैसा ही हो रहा है। भारत का बेस्ट फ्रेंड भारत के एनिमी नंबर वन के साथ सोता सो रहा है। खैर ये उनके शब्द हैं, मैं नहीं कह रहा हूं। आगे सुनिए क्या कह रहे हैं। ये कहती हैं कि ये देखिए, ये दोनों ही लीडर बड़े समान हैं, दोनों ही लीडर ऐसा दुनिया बनाना चाहते हैं जिसमें जो देश का लीडर हो वो डिसाइड करेगा कौन सी टेरिटरी किसकी है, न कि रिटर्न रूल्स। दोस्तों ये चाइना के लिए जो हम लाइन कहते हैं, ये सेम लाइन रशिया के लिए भी कह रही हैं। आगे सुनिए, ये कहती है रशिया चाइना एक जैसे हैं, बीजिंग भी तो लैंड क्लेम करता है, मैरीटाइम टेरिटरीज क्लेम करता है, रशिया ने भी तो वही किया। मॉस्को ने भी यूक्रेन का टेरिटरी ले लिया क्योंकि यूक्रेन तो nato को ज्वाइन कर रहा था और बेचारा इनोसेंट nato यूक्रेन को अपने में मिलाना चाहता था, देखो मॉस्को ने उसकी टेरिटरी ले ली। क्या ये इतना सिंपल है? क्या रशिया ने पहली बार में ही यूक्रेन को टेरिटरी ले लिया? उसके पहले भी कुछ हुआ था? क्या NATO step by step by step आगे बढ़ता गया? वो सारी बातें जो हैं उसको एक सिंपल शब्द में कह दिया, बेचारा nato देखो यूक्रेन का टेरिटरी ले रहा था, मॉस्को ने उसका टेरिटरी खा लिया। आगे बढ़ के सुनिए, रशिया और चाइना को क्या बांधता है? वो यही है कि दोनों देश यूनाइटेड नेशंस चार्टर को नहीं फॉलो करते, इंटरनेशनल लॉ को बिल्कुल भी नहीं मानते। आगे बढ़ के वो कहती है दोनों के दोनों ही इंपीरियलिस्ट पावर हैं, दोनों ही इंटरनेशनल बॉर्डर को नहीं मानते, सोवरेनिटी को नहीं मानते, और दोनों ही समझते हैं किसी के भी सोवरेनिटी को चैलेंज कर सकते हैं जब उनकी मर्जी हो तब। आगे बढ़ के वो बोलती है रशिया तो भारत के लिए थ्रेट है। वो कहती है कि देखिए हम तो समझाते हैं लोगों को रशिया तो थ्रेट है, लेकिन लोग कहते हैं कि नहीं नहीं रशिया तो हिस्टोरिकल फ्रेंड है, वो भारत के साथ ऐसा नहीं कर सकता। क्या चीजें इतनी सिंपल हैं? वो कहती है लोग यहां तक कहते हैं कि रशिया कभी नहीं मानेगा जूनियर पार्टनर स्टेटस, ये सारी चीजें वो कहती हैं। और फिर वो कहती हैं कि ये सब रशिया के इतिहास पे बेस्ड है, आज का रशिया वैसा नहीं है। आज का रशिया अगर आप देखें तो शी जिनपिंग का खास है। आप देख लीजिए पिछले 10 साल में Chinese president Xi Jinping Russia के प्रेसिडेंट से 40 बार मिले हैं और इसलिए रशिया इंडिया का थ्रेट है। आगे बढ़ के वो कहती हैं कौन इंडिया को बचाएगा? तो देखिए एक अजीब सा बड़ा ही वेग लैंग्वेज वो लिखती हैं, मैं आपको सिंप्लीफाई करके वो समझाता हूं। India has to de-risk its currently omnidirectional multi-alignment. De-risking of multi-alignment entails not only differentiation but also the stratification of India's imminent and long-term interest. क्या मतलब? मतलब सिंपल शब्दों में ये कहना चाह रही हैं कि हमारा जो मल्टी अलाइनमेंट है चारों तरफ फैला हुआ है, रशिया से भी कर रहे हैं, वेस्ट से भी कर रहे हैं, बाकी पार्टनर्स है ना, इमर्जिंग इकोनॉमी से भी कर रहे हैं, सबसे हम जो कर रहे हैं खत्म कीजिए इसको, आप आइडेंटिफाई कीजिए, अलग अलग ब्रैकेट्स में डालिए, स्ट्रेटिफाई कीजिए, जो इंडिया के लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट में है उनके साथ आगे बढ़िए। सिंपल शब्दों में यही कहना चाह रही हैं, रशिया के साथ मल्टी अलाइनमेंट में जो एक पोल है वो अब कमजोर कीजिए उसको। और फिर कहती हैं यूएस के साथ initiative on critical and emerging technology में आगे बढ़िए, यूके के साथ, यूरोपियन यूनियन के साथ एफटीए कीजिए, डिफेंस में रशियन रिलायंस कम कीजिए, फ्रांस और यूएस के साथ आगे बढ़िए। अब दोस्तों इस पे kanwal sibal जी ने क्या प्रतिक्रिया दी, ये जो आर्टिकल आया इस पे इन्होंने ये प्रतिक्रिया दी, आइए आपको समझाता हूं। इसमें अगर आप देखें तो kanwal sibal जी कहते हैं कि देखिए आर्टिकल में ना बड़े ब्लैंकेट स्टेटमेंट्स हैं, वो खास स्टार्टिंग में आपत्ति नहीं शो किए, वो खाली इतना कहे बड़े ब्लैंकेट स्टेटमेंट्स हैं, जैसे कि मॉस्को तो बस आगे बढ़ रहा था और अपने नेबर्स की टेरिटरी ले ले रहा है, जैसे कि यूक्रेन की बात हो रही है कि मॉस्को तो simply taking away part of its neighbours territory to stop them from joining NATO. वो कहना चाहते क्या ये इतना सिंपल है जो आपने एक लाइन में लिख दिया? क्या nato इतना इनोसेंट है? अभी हालांकि वो कुछ भी नहीं समझाए, वो बस इतना ही लिख के छोड़ दिया। आगे बढ़ के वो कहते हैं कि ये भी बड़ा अजीब सा ब्लैंकेट स्टेटमेंट है कि दोनों देशों को जो बाइंड करता है वो ये है कि दोनों ही देश international law, United Nation charter को फॉलो नहीं करते। हम चाइना के लिए इस प्रकार के शब्द कह सकते हैं, स्पेशली जब आप मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से तनख्वाह पाते हो और लिखते हो, लेकिन क्या आप रशिया के लिए इस प्रकार की भाषा लिखेंगे? क्या ये सही है? तो वही कह रहे हैं। आगे बढ़ के वो कहते हैं कि देखिए ये लाइन भी उनको बड़ी इससे आपत्ति हुई जब दोनों देशों को इंपीरियलिस्ट पावर बताया गया। Both consider international borders and sovereignty as malleable according to home grown imperialist claims. तो इस बात को भी उनको उन्होंने पसंद नहीं किया। फिर उन्होंने कहा कि देखिए भैया ये आज के टाइम में idsa में काम करती हैं, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस इनको फंड करता है, इनके रिसर्च के लिए फंड करता है और ये रिसर्च लेकर के ये आती हैं। ये जो एनालिसिस है, जैसे सीएनएन में इस प्रकार से रशिया और चाइना के बारे में लेख लिखा जाए तो समझ आता है, बीबीसी में लिखा जाए समझ आता है, लेकिन ऐसा एनालिसिस भारतीय करे ये बात समझ नहीं आती। डायरेक्टली हमारा तो रशिया कुछ बिगाड़ नहीं रहा है।
जो आप रशिया को इस प्रकार के लैंग्वेज से संबोधित कर रही हैं? हमें तो भैया वो रिसोर्सेज ही दे रहा है, सस्ते ही दाम पे दे रहा है, मजबूरी भले सही लेकिन दे रहा है, क्रिटिकल डिफेंस नीड्स दे रहा है, तो आप क्यों इस प्रकार का भाषा लिख रही हैं? ये सबसे पहली बात वो कहते हैं बड़ा ही शैलो अंडरस्टैंडिंग है रशिया और वेस्ट का। इसके आगे वो कहते हैं कि ये जो लाइन है ना, गवर्नमेंट व्यूज के साथ बिल्कुल भी इन सिंक नहीं है। आप idsa के लिए काम करती हैं, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से पैसा पाती हैं, तो कम से कम वो लाइन आपको बोलना चाहिए जो गवर्नमेंट व्यूज हों। आपको उसी को मजबूत करना है, ग्लोबल मीडिया तक पहुंचाना आपका काम है कि जो गवर्नमेंट का पर्सपेक्टिव है वो आप दुनिया तक लेके जाएं, लेकिन आप ऐसा नहीं कर रही। तो यहां पे आ गए जिंदल स्कूल के sreeram chaulia जी तुरंत बचाने। सुनिए क्या कहते हैं। ये कहते हैं बड़ा दुखद है, गवर्नमेंट कनेक्शन बता के एक स्कॉलर के आर्टिकल को कमतर आका जा रहा है, कहा जा रहा है देखो नेशनल इंटरेस्ट के ये खिलाफ है। इस प्रकार का आर्टिकल तो बस और बस इंडिया के कोर नेशनल इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर रहा है, आप कैसे ऐसा कह सकते हैं? चाइना रशिया का नो लिमिट स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है। जस्ट because Kanwal Sibal के ये ऑर्थोडॉक्स और नॉस्टैल्जिक व्यूज के साथ मेल नहीं खाता, इसलिए आप kanwal sibal जी एक पैट्रियोटिक थिंकर को अटैक कर रहे हैं, उसका नाम खराब कर रहे हैं, एक स्मीयर कैंपेन रन कर रहे हैं। कैसा स्मीयर कैंपेन इन्होंने यहाँ पे कह दिया, कुछ तो लिखा नहीं है। kanwal sibal जी तो बस और बस कुछ इंपॉर्टेंट बात उठा रहे हैं, लेकिन ये कह रहे हैं कि नहीं जी ये तो स्मीयर कैंपेन हो रहा है। आगे बढ़ के वो कहते हैं इस प्रकार का फिंगर पॉइंटिंग के ऊपर बढ़िए, आज के टाइम में 20वीं सदी की थिंकिंग नहीं चलेगी, 21वीं सदी है, वही सोच लेके चलेंगे, डिजास्टर होगा डिजास्टर। आप आज भी रशिया के साथ वही नॉस्टैल्जिया वाले व्यूज लेकर के चल रहे हैं, लेकिन इंडिया को अब आगे बढ़ना होगा। इस प्रकार के डायनासोर जैसे माइंडसेट के लिए भारत में अब कोई जगह नहीं है, ये, ये साहब कह रहे हैं। इस पर kanwal sibal जी आ गया इनको गुस्सा, है ना दोस्तों। आपने वो हनुमान सीरीज देखी है? हनुमान सीरीज में है ना, तो दद्दू बुलाया जाता है, तो दद्दू को आ जाता है तो सब बाकी जो वानर सेना होते हैं वो दद्दू को देखकर बड़े मजाक उड़ाते रहते हैं, दद्दू की उम्र हो गई। लेकिन फिर एक दिन जब राक्षस आते हैं तो सब, सभी के सभी जितने भी राक्षसों की पिटाई असली वाली दद्दू करके जाते हैं। <laughs> तो यहाँ पे kanwal sibal जी का जो व्यू है कुछ वैसे ही, ये जो sreeram chaulia जी हैं कहना चाह रहे हैं वैसे ही दद्दू हैं। दद्दू जो कह रहे हैं ये पुराने समय के व्यूज हैं, आज के टाइम में ये सही नहीं है। अब देखिए इस पे kanwal sibal जी ने क्या खिंचाई की है sreeram chaulia की, सुनिए।
Kanwal Sibal जी कहते हैं सबसे पहले sreeram chaulia को, मुझे मालूम है तुम्हारा जो रशिया के प्रति कंटेम्प्ट है, तुम तो ये मानते हो ना कि रशियन इकोनॉमी तुरंत कोलैप्स होने वाला है, जो तुमने पब्लिकली जाहिर किया है। तुम ये कहते हो रशिया वो देश है जो कंटिन्यूअस डिक्लाइन में जा रहा है और खत्म हो जाएगा। ये आपका स्कॉलरली व्यू है। क्या ऐसे हम फॉरेन पॉलिसी को गाइड करें? तंज कसते हुए आगे बढ़ के वो कहते हैं रशिया का कोलैप्स इंडिया के नेशनल इंटरेस्ट में है। आपको तो यही लगता होगा, आपको तो ये भी लगता होगा, और आपके साथ साथ आपके जो idsa में लाइक माइंडेड स्कॉलर्स काम कर रहे हैं कि जो nato एक्सपेंशन हुआ है वो तो इनोसेंट था, है ना। जो यहाँ पे वो बात कह रही है ना, इस लाइन को उन्होंने पकड़ा, जो मैंने कहा ना कि स्टार्टिंग में मैं बताया नहीं इस बात को, कि यहाँ पे जो वो कह रहे हैं कि ये वाला जो लाइन है, what truly binds the two nation is fundamental disregard for international law, United Nations Charter. Moscow was simply taking away part of the neighbors' territories to stop them from joining NATO. है ना, इस लाइन को पकड़ा। तुमको तो यही लगता होगा कि nato तो बड़ा इनोसेंट सा पावर है जो बस और बस टेरिटरी ले रहा था, तुम तो यही सोच रहे होगे। और तुमको तो यह भी लगता होगा कि किसी अन्य पावर ने रशिया के सिवा आज तक इंटरनेशनल लॉ का वायलेशन नहीं किया, यूएन चार्टर का वायलेशन नहीं किया, किसी दूसरे देश को इन्वेड नहीं किया, और किसी अन्य देश का तो इंपीरियल एम्बिशन भी नहीं होगा। फिर ब्रैकेट में लिखते हैं British ex PM Boris Johnson ने क्या कहा है, सुना है तुमने? उसने कहा है कि अगर रशिया यूक्रेन जीत गया तो वेस्टर्न हेजिमनी खत्म हो जाएगी। हेजिमनी क्या है ये वेस्टर्न हेजिमनी? यही बताता है वेस्टर्न व्यू कैसा है। उसको खत्म कर रहा है रशिया, इसलिए तुमको समस्या है। रिजीम चेंजेस तो डेमोक्रेसी के लिए कराए जाते हैं ना, तुम तो ये भी मानते होगे। अफगानिस्तान तालिबान को दे दिया गया, ये तो इंडिया के नेशनल इंटरेस्ट को ध्यान में रख के किया गया होगा, तुम तो ये भी मानते होगे। आगे बढ़ के वो कहते हैं कि जो वेस्ट चाइना के साथ, चाइना आज इतना बड़ा क्यों हुआ? क्योंकि वेस्ट ने उसे बड़ा बनाया, वहां पे निवेश किया, वहां पे इन्वेस्ट किया, वहां जो बनता था उसको मार्केट दिया, तब जाके चाइना इतना बड़ा हुआ। दशकों में चाइना को इतना बड़ा बनाया, वेस्ट उसके साथ है ना कुची कू करता रहा, घूमता रहा। आज वो सब तो हमारे इंटरेस्ट में था, हमारे बगल में चाइना को इतना मजबूत बना के खड़ा किया गया। आज जब रशिया अपने आप को बचाने के लिए, जब वो चाइना के पास उसके साथ अपने रिश्ते मजबूत कर रहा है क्योंकि उसको चीजें चाहिए, उसको वॉर फंड करना है, सपोर्ट चाहिए, उस वक्त हम अपने आप को रशिया से बचा लें, है ना। जब तक वेस्ट चाइना के साथ घूमता रहा तब तक तुम्हें कोई समस्या नहीं, लेकिन आज जब रशिया चाइना के साथ मिलना चाह रहा है तब तुम्हें समस्या।
तब हमको शील्ड करना चाहिए। देखो देखो रशिया तो चाइनीज आर्म्स में घिरता जा रहा है, तब तुम्हें ये याद आता है। तो दोस्तों ये बात kanwal sibal जी ने बताई है और आगे बढ़ के वो कहते हैं कि तुमको तो यही लगता है कि हमारी सरकार सीरियसली नेशनल इंटरेस्ट कॉम्प्रोमाइज कर रही है, क्योंकि भारत सरकार तो रशिया से रिश्ते मजबूत कर रही है, पॉलिटिकली भी इकोनॉमिकली भी, कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, आईएनएसटीसी कॉरिडोर आ रहा है, ऑयल सेक्टर में इन्वेस्टमेंट जा रहा है, ट्रेड बढ़ रहा है, रशिया का नेचुरल रिसोर्सेज भारत आ रहा है, ये सब तो गवर्नमेंट नेशनल सिक्योरिटी को, नेशनल इंटरेस्ट को कॉम्प्रोमाइज कर रही है। मतलब आगे बढ़ के वो कहते हैं हमारी फॉरेन पॉलिसी तो बेकार में हम इंडियन नेशनल इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लोगों से बनवाते हैं, हमारा फॉरेन पॉलिसी तो यही ओपी जिंदल स्कूल और idsa के लोगों के द्वारा बनवा दिया जाना चाहिए, ये तो सब जानते हैं। दोस्तों खैर इसके बारे में यहीं पर ये ट्वीट खत्म होता है। शायद अब चौलिया जी भी कुछ जवाब देंगे तो देखेंगे क्या जवाब होता है, लेकिन उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो मजेदार लगा होगा, साथ ही साथ काफी ज्यादा जानने सीखने भी मिला होगा, क्योंकि बहुत सारी चीजें इस पर चर्चा हो गई इस पूरे सीक्वेंस में। तो उम्मीद करता हूं ये फायदेमंद लगा, मजा आया तो लाइक जरूर कीजिएगा, वीडियो को शेयर करें, bharat samvad को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं और इस वीडियो को और एक आ रहा होगा इसको अवश्य देखिएगा।